हे गाइस welcome back. तो मैं पर BTC USDT dominance BNB CRV SAND XRP AVAX CHR CHZ के चार्ट डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आपके जो भी डाउट है हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं, लेकिन अगर चैनल पहली बार है तो दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक करके साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि कल की डेट के अंदर हमने हमारे सब्सक्राइबर्स को डायरेक्टली बोल के रखा था कि बिटकॉइन के प्राइस में आपको डाउनफॉल देखने मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो रिजल्ट आपके सामने। कल वाले इंग्लिश वाले वीडियो में हमने डायरेक्टली बोल के रखा था कि बिटकॉइन के प्राइस में आपको डाउनफॉल देखने मिलेगा। हमने तीन रीजन भी एक्सप्लेन किया था। हमारा फर्स्ट रीजन था कि जो बिटकॉइन है एग्जैक्टली वन आवर के चार्ट में राइजिंग वे चैनल बना रहा है, जो कि एक बीरिश साइन होता है। सेकंड रीजन था कि बिटकॉइन को 21.7 के से लेके 21.8 के के पास में हमारा मेजर रेजिस्टेंस है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कैंडल की विक एग्जैक्टली पिन पॉइंट हमारे रेजिस्टेंस से रिजेक्शन लेने के बाद में अभी आपको इसके प्राइस में डाउनफॉल देखने मिल रहा है। थर्ड रीजन हमने एक्सप्लेन किया था कि जो हमारा बिटकॉइन है इसके वन आवर के चार्ट में मैकडी क्रॉसओवर बीरिश क्रॉसओवर दिखा रहा है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर तीन तीन रीजन के साथ में बोल के रखा था कि बीटीसी में हाई चांस है कि आपको डाउनफॉल देखने मिले। इवन दो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल के अंदर दोस्तों कल की डेट के अंदर हमने यहाँ पर VIP CHANNEL के अंदर डायरेक्टली बोल के रखा था कि we can see downfall, keep an eye on 20.5 के सपोर्ट। सेम चार्ट का स्क्रीनशॉट हमने टेलीग्राम चैनल के अंदर शेयर किया है। तो उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो बीटीसी के प्राइस में आपको डाउनफॉल देखने मिल रहा है। इस टाइम पर करंट प्राइस है 21.8 के के पास में। तो गाइज अगर अभी आपको किसी भी अल्ट कॉइन में इंटर लगाना तो आप यहाँ पर देखिए बिटकॉइन को हमारा सपोर्ट है 20.4 के से लेके 20.5 के के पास में। गाइज 20,400 से लेके 20,500 के पास में अभी बिटकॉइन का सपोर्ट है। सेम सपोर्ट के बारे में कल की डेट के अंदर भी हमने आपके साथ में सेम चार्ट शेयर किया था। आप देख सकते हो पास्ट में जो हमारे यहाँ पर कैंडल है काफ़ी बार रिजेक्शन लेती है, एक बार यहाँ पर रिजेक्शन लेती है उसके बाद में आपको डाउनफॉल देखने मिलता है। अगेन दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो जो हमारी कैंडल है सेकंड टाइम रिजेक्शन लेती है उसके बाद में आपको डाउनफॉल देखने मिलता है। थर्ड टाइम भी यहाँ पर रिजेक्शन लेती है उसके बाद में डाउनफॉल देखने मिलता है। एंड अभी आप यहाँ पर देख सकते हो फोर्थ टाइम यहाँ पर रिजेक्शन लेती है, फिफ्थ टाइम यहाँ पर रिजेक्शन लेती है, सिक्स टाइम आपको माइनर रिजेक्शन देखने मिलता है। एंड हो सकता है कि अभी जो हमारी कैंडल है यहाँ पर सपोर्ट लेने का ट्राई करे। तो गाइज अगर अभी आपको किसी भी अल्ट कॉइन के अंदर एंट्री बना के रखना है तो ओनली फर्स्ट एंट्री बना के रखना आपको 20.4 के से लेके 20.5 के के पास में। के बाद में अगर वर्स्ट केस में हमारा सपोर्ट ब्रेक होता है तो इजीली हमारा बिटकॉइन 19,200 के पास में जा सकता है। गाइस इजीली हमारा बिटकॉइन 19.2 के के पास में जा सकता है अगर हमारा यहाँ पर ये सपोर्ट ब्रेक होता है 20,400 से लेकर 20,500 वाला सपोर्ट ब्रेक होता है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको डीसीए करना है। फर्स्ट एंट्री अभी आपको बना के रखना है 20.4 के के पास में, 20.5 के के पास में। उसके बाद में आपको डीसीए करना है 19.2 के के पास में।
ओके गाइस, तो आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो USDT डोमिनेंस के चार्ट को कल की डेट के अंदर भी हमने आपके साथ में सेम चार्ट डिस्कस किया था। हमने कल की डेट के अंदर आपको बोल के रखा था कि जो हमारे यहाँ पर USDT डोमिनेंस है अभी हमारे यहाँ पर व्हाइट ट्रेंड सपोर्ट के पास में, तो अगर इसको ब्रेक करता है तो ही आपको बीटीसी के प्राइस में रिकवरी देखने मिलेगा। लेकिन अगर हमारे पास सपोर्ट लेता है तो उसके बाद में हो सकता है कि बीटीसी के प्राइस में आपको डाउनफॉल देखने मिले। तो गाइस रिजल्ट आपके सामने है, आप देख सकते हो जो हमारे यहाँ पर USDT डोमिनेंस है अभी यहाँ पर सपोर्ट लेके इंक्रीज हुआ है, तो इस तरह से आपको बिटकॉइन के प्राइस में डाउनफॉल देखने मिल रहा है। तो अगेन आपको हमारे यहाँ पर USDT डोमिनेंस में ये सपोर्ट फॉलो करना है। अगर हमारे यहाँ पर नीचे आता है तो हो सकता है कि हमारा बीटीसी के प्राइस में आपको थोड़ा रिकवरी देखने मिले, 20.5 के पास में सपोर्ट देखने मिले। लेकिन अगर हमारे यहाँ पर USDT डोमिनेंस अगर रिकवर होता रहता है तो इजीली हो सकता है कि हमारा बिटकॉइन 20.5 के वाले सपोर्ट को ब्रेक कर दे। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको एंट्री बना के रखना है। अगर अभी आपको BNB के अंदर एंट्री बना के रखना है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो इस टाइम पर मैंने यहाँ पे BNB का लाइव चार्ट ओपन किया हुआ है। अभी चार्ट ओपन हो रहा है, थोड़ा ये रिलोड ले रहा है। गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो BNB के चार्ट को, BNB को अभी हमारा सपोर्ट है 243.4 के पास में। गाइस एग्जैक्टली BNB को 243 से लेके 244 के पास में हमारे यहाँ पर सपोर्ट है। पहले हमारा एग्जैक्टली 44 के चार्ट में असेंडिंग चार्ट को, असेंडिंग ट्रायंगल को फॉलो कर रहा था। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो पास्ट में जो हमारा BNB है असेंडिंग ट्रायंगल को फॉलो कर रहा था। तो इस तरह से ब्रेकआउट लेने के बाद में अगेन इसको अभी रिटेस्ट करने का ट्राई कर रहा है। कल की डेट में आपको ब्रेकआउट देखने मिला है, तो अभी रिटेस्ट करने का ट्राई कर रहा है। तो फर्स्ट एंट्री अभी आप बना सकते हो 243 से लेकर 244 के पास में। अगर हमारा BTC 20.5 के, के पास में सपोर्ट लेता है तो ही हमारे यहाँ पर ये वैलिड होगा 243 से लेकर 244 के पास में। अगर हमारा बिटकॉइन 20.4 के को ब्रेक करता है तो इजीली हो सकता है कि जो हमारा BNB है 226 या 225 के पास में आने का ट्राई करे। तो दोस्तों आपको बिटकॉइन को फॉलो करते हुए ही अभी आपको BNB के अंदर एंट्री बना के रखना है। आप यहाँ पर देख सकते हो सेंड के चार्ट को। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमने यहाँ सेंड का लाइव चार्ट ओपन किया वन आवर के चार्ट में। कल की डेट के अंदर हमने आपके साथ में सेंड का सेम चार्ट शेयर किया था। आपको कल की डेट में राइजिंग वेज अंदर बनता हुआ दिखाई देता जो कि एक ब्रिज का होता है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो सेंड के प्राइस में आपको कंटिन्यूस डाउनफॉल देखने मिल रहा है। तो अगर अभी आपको सेंड के अंदर एंट्री बना के रखना है तो करंट प्राइस के अंदर हमारी एंट्री बनती नहीं है। अगर अभी आपको सेंड के अंदर एंट्री बना के रखना है तो आपको 1.13 से नीचे ही एंट्री बना के रखना, क्योंकि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो 1.13 के पास में हमारे सेंड को सपोर्ट है। अगर अभी आप यहाँ पर हमारा हॉरिजॉन्टल सपोर्ट ड्रॉ करते हो तो आपको माइनस सपोर्ट देखने मिलेगा 1.13 के पास में। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको नीचे एंट्री बना के रखना। उसके बाद में आपको हमारे यहाँ पर सेफ एंट्री देखने को मिलेगी 1.05 या 1.06 के पास में। गाइस अगर हमारा बिटकॉइन 20.5 के वाले सपोर्ट को ब्रेक करता है तो इजीली हमारा यहाँ पर XRP सॉरी सेंड इजीली हमारा 1.05 या 1.06 को टेस्ट कर सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको एंट्री बना के रखना है।
अभी आप यहाँ पर देख सकते हो एक्सआरपी के चार्ट को। गाइस अभी हमने एक्सआरपी का लाइव चार्ट ओपन किया फोर चार्ट में। आप यहाँ पर देखिए पहले हमारा डिसेंडिंग ट्रायंगल को फॉलो कर रहा था, ब्रेकआउट के बाद में अभी रिटेस्ट लेता है हमारी ऊपर वाली व्हाइट लाइन के पास में। तो इस तरह से अभी आपको इसके प्राइस में रिकवरी देखने मिल रहा है। तो अगर हमारा बिटकॉइन 20.5 के, के पास में सपोर्ट लेता है तो अभी आप यहाँ पर एक्सआरपी में 0.34 के पास में फर्स्ट एंट्री बना सकते हो, 0.342 या 0.341 के पास में। थोड़ा रिस्की एंट्री होगा अगर हमारा बिटकॉइन 20.5 के वाले सपोर्ट को ब्रेक करता है, तो इसके अकॉर्डिंग ही अभी आपको थोड़ा रिस्की एंट्री बना के रखना 0.342 के पास में। उसके बाद में आपको डीसी करना 0.311 के पास में। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमने अवेक्स का लाइव चार्ट ओपन किया फोर के चार्ट में। कल की डेट के अंदर भी हमने आपके साथ में सेम चार्ट डिस्कस किया था। अवेक्स को इस टाइम पर हमारा सपोर्ट है 20.18 के पास में, लेकिन गाइस ये हमारी सेफ एंट्री नहीं होगी क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा अवेक्स है फोर फोर के चार्ट में अभी आपको यहाँ पर बीरिश डाइवर्जेंस बनता हुआ दिखाई दिया है। तो इस तरह से अभी आपको इसके प्राइस में डाउनफॉल देखने मिल रहा है। तो अगर अभी आपको रिस्क की एंट्री बना के रखना है तो ही आपको ट्वेंटी के पास में बना के रखना है। गाइस मैं तो पर्सनली आपको सजेस्ट नहीं कर रहा। अगर हमारा बिटकॉइन नीचे आता है ट्वेंटी पॉइंट फाइव के पास है तो इजीली हो सकता है कि जो हमारा अवेक्स है एटीन पॉइंट फाइव के के पास में आने का ट्राई करे, क्योंकि एटीन पॉइंट फाइव के के पास में जो हमारे यहाँ पर लोअर वाइट लाइन है वो सपोर्ट काम करती हुई दिखाई देगी। तो इस तरह से हमारी सेफ एंट्री होगी ट्वेंटी सॉरी एटीन के पास में, एटीन पॉइंट फाइव के के पास में। हाईली रिस्क की एंट्री होगी ट्वेंटी के पास में। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको एंट्री बना के रखना है। आप देख सकते हो सी एच आर के चार्ट को। गाइस अभी हमने सी एच आर का लाइव चार्ट ओपन किया फोर फोर के चार्ट में। कल की डेट के अंदर आपको हमारा सी एच आर में फॉलिंग वे चैनल से ब्रेकआउट देखने मिलेगा। एग्जैक्टली फॉलिंग वे चैनल से ब्रेकआउट देखने मिला। तो इस तरह से आपको 0.18 के पास में जो हमारी अपर लाइन है हो सकता है कि वो सपोर्ट देने का ट्राई करे। इसके जस्ट नीचे 0.1722 के पास में जो हमारा हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है ये हो सकता है कि इसको सपोर्ट दे। तो अगर मैं यहाँ पर एंट्री जोन की बात करता हूँ तो दोस्तों आपको थोड़ा रिस्की एंट्री बना के रखना है 0.18 के पास में। इसके बाद में हमारी सेफ एंट्री होगी 0.172 के पास में। अगर हमारा बिटकॉइन 20.5 के, के पास में सपोर्ट लेता है तो इजीली हो सकता है कि सी एच आर भी हमारा 0.18 के पास में सपोर्ट लेने का ट्राई करे। फिर फाइनली आपको 0.172 के पास में डी सी ए करना है। ओके गाइस, तो रियल में अगर आपको हमारा बीटीसी का, USDT डोमिनेंस का, बीएनबी का प्राइस प्रेडिक्शन अच्छा लगा हो तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करना। Okay, thank you, thank you so much.